यहां जब इस लडाई मैं आए तो हम पसंड करके नहीं आया थे कि वह उमारी लडाई जितेंगे। वो हमें लड़ाई जीत वा देंगे, हम अपने विश्वास पे आये थे कि हम ये लड़ाई जीत सकते हैं, क्योंकि हम सच बोल रहे हैं, और सच कभी दबता नहीं है, चाहिए वो एक परसन बोले, चाहिए वो गुरूप में बोले, और अभी हमारा तो इतना बड़ा जो भी करेगा तो वो हमारे सामने आके प्रूफ कीजिए कि हम गलत बोल रहे हैं, हम क्यों प्रूफ करें कि हम सच बोल रहे हैं, आपने कुछ गलत नहीं कि आप प्रूफ कीजिए, हम वेट कर रहे हैं कि आपका प्रूफ रोगे इस चीज़ को, तो प्रोग्रेस जो भी हो, मुस्किल टाइम है एजे एटलीट मेरे लिए क्योंकि मेरे ट्रेनिंग ने उपार अच्छे से हम मेंटल पीस नहीं है हमारे पास में और एजे एटलीट अगर आपके पास में मेंटल आपके उपर इतना प्रेशर है तो आप इंटरनेशनल कॉंपेटिशन स्टार्ट हो गए है लेकिन वो हम नहीं खेल पा रहे हैं क्योंकि हम सब जब तक हम वेट करें जब तक हम इस सचाई में जीतनी जाते हैं जो फैसला जो हभी तक आ जाना चीए लेकिन उन्होंने दस दिन का टाइम और दिया है तो बस हमारी यही उमीद है कि जल्दी से जल्दी फैसला आए और हमारे हक में आए क्योंकि बहुत हिम्मत जुटा के हम इस प्रोटेस्ट पे बैठे हैं इतने साल लगे हमें हिम्मत जुटाने के लिए बस यही सोच के हिम्मत जुटाई थी जो आगे आने वाले जो यंग रैसलर हैं उनके साथ आगे ऐसा ना हो प्रोग्रेस से मैं खुश हूँ बस यह है कि फैसला तो जल्दी होना चाहिए क्योंकि फिर हम भी स्ट्रेस फ्री हो के टेंशन फ्री हो के अपने काम के तरफ लग जाएं क्योंकि एशन गेम्स आ रहे हैं उनकी ट्राइल्स होंगी तो में यही है कि फैसला जल्दी आ जाए बाकि वो काम अच्छे से ही कर रहे है